अलो गाईस आज मैं आपके लिए लेक्या हूं शोट हेर पर लोड रहे हैं बॉय का ब्लोड रहे हैं कैसे करें सबसे पहले हम इनके कर रहे हैं टोप हेरिया से ब्लोड रहे स्टार्ट हमने इनके रखे हैं 30% वेट हेर ताकि हमारा हेर जब ड्राय हो तो वह अपनी शेप उसी करेंगे राइट साइड पार्टिश सबसे पहले हम टोप एरिया पर करेंगे बैक से स्टार्ट अब देख रहे हैं मैं साइड से ब्रस कैसे चला रहा हूँ ऐसे ही हमने जब ब्लोड रहे करना है तो ड्रायर की नोजल है वह डाइगनल करके रखेंगे ताकि क्लाइंट के स्केलप पर हीट ना लगे अब देख रहे हैं पहले मैं हेर को पकड़ रहा हूँ फिर उसका ग्रीप बना रहा हूँ फिर उसको छोड़ रहा हूँ मैं बालती पकड़ बनाके फिर उसको छोड़ रहा हूँ ताकि हेर प्रोप पर अपनी शेप बना लेग यह देखिए मैं फ्रेंट पर कैसे बाउंस लेके आ रहा हूं हम इसको अच्छे से बैक की तरफ करतेंगे ताकि हमारे हेर बैक की तरफ फोल करें यह दिसा को जाक्यों पर बॉम्ट जिनए ट्यम करें इंटिटी के पर युज आढूरी अपर इंटिब्स मत जाने तो जामित के मिलशे दाकुल पर जाने कि यह देख आए है gefख understands के लाहिस तरफ दो बेक है कि साइच से हम इनके हेर्प बैक की तरफ करेंगी अब देख रहें मैं सब्छक्री की तरफ कर रहा हूं जो राइट वाली सइड है उसको लेफट वाली तरफ करूँआँ और लेफट व्ली को राइट वाली साइड आप देख रहे हैं मैं ग्रिप पना कर रहे हैं फिर उसके उपर ड्राय कर रहा हूं ताकि हमारा हेर एक जगा स्टे कर जाए टोपेडिया से ड्रैगर नहीं बाद मैं अपने हेर को पार्टेशन दूँगा जो कि मैं राइट की तरफ करूँगा क्योंकि हमारे क्लाइन को राइट की तरफ पार्टेशन चाहिए इसलिए मैं इनके राइट तरफ ड्रैट करूँगा अब देखते हैं मैं राइट तरफ कर रहा हूं हमने कुछ नहीं करना है सरफ सिंपल तरीके से हैं आगे आगे ब्रश चलाना और बैक से ड्रैर से हीट लगाता जाना है घर अपनी शेप खुद बनाता जाएगा इनके राइब हम यूज़ कर रहा हूं फ्लैट ब्रश इनके राइब हम यूज़ कर रहा हूं फ्लैट ब्रश चलिए हमारा ब्लोड रहा हो चुगा अब मैं अपनी फिंगर की हर्प से हैर को एक शेप दे रहा हूं जो कि एक नच्रल से शेप लगे रहा हूं चलिए अब मैं करूँगा इनके हेर पर ड्रैर रैर से सप्रे करने के रिजन यह है जो कि मेरे छोट चोटे हेर हैं वो अच्छे से कवर हो जाए और हमारे हेर जो ब्रिक के जाए है यह शोट हेर है वह बाहर की तरफ नाइ आए अब देख रहे हैं मैं कैसे यूज़ कर रहा हूं पहले फिर उसके उपर सप्रे यूज़ करूँगा पहले साइड से करूँगा दोनों तरफ से ताकी साइड से नेच्छल फोल आ जाए उसके बाद फिल में करूँगा टोप एगया से जो कि हमारा फ्रंट है फ् फिंगर के हल्प से , ताकि हमें जितना हेर बाहर रखना ए हम उतना रख सके हमने फिंगर के हलप से अपने हेर को पोजिशन दे देनी है , जीदर आप रखना चाते हैं , उसके बाद आप हेर सप्रेय यूज़ करेंगे , जो के हम फ्रंट की तरफ करेंगे चलिए अब मैंने haircope position दे दी है अब मैं करूंगा spray spray करते हैं हम front पे हाथ रख लेंगे ताकि जो हमारा spray है वो face पे ना लगे face पे जब spray हो जाता है तो हमारे itching हो सकती है और reddish भी हो जाते हैं जिसको allergy बोल देते हैं इसलिए हम avoid करके चलेंगे यह रहा हमारा final look जो कि ब्रोड राइका है short hair पर पना ठाइका है और रसे झाल और बाइका हैं है रहा है है